हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज हम इस वीडियो में आप लोगों को प्रकाश अप, परावर्तन तथा अपवर्तन का जो चैप्टर चल रहा है, जिसमें उत्तल लेंस के बारे में पढ़ेंगे। तो उत्तल लेंस किसे कहते हैं एवं इनके क्या प्रकार होते हैं, बिल्कुल आसान भाषा में समझेंगे। तो चलते हैं, हम लोग वीडियो को कर रहे हैं शुरू। आप लोग देखते रहिए। इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह मज़ेदार और अच्छे अच्छे वीडियोस को पाने के लिए आपको हमेशा मिलते रहेंगे। तो यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे कि उत्तल लेंस किसे कहते हैं और इनके कितने प्रकार हैं, ठीक है, बिल्कुल आसान भाषा में। तो चलते हैं, मैं वीडियो के ऊपर चलता हूँ। यहाँ पे क्वेश्चन किस टाइप का पूछा जाता है इसमें, इसको आप समझना है आपको ध्यानपूर्वक। इनका जो मेन पार्ट्स क्या है, तो यहाँ पे जो पूछा जाता है क्वेश्चन वो उसको समझिएगा। पूछा जाता है कि उत्तल लेंस किसे कहते हैं और यह कितने प्रकार का होता है, प्रत्येक का साफ चित्र बनाएं, ये क्वेश्चन पूछा गया है, है ना। तो ये आपका एन सी ई आर टी क्वेश्चन में है, तो इसको समझते हैं ध्यानपूर्वक। इसका आंसर क्या कहता है कि आपको लिखना है कि उत्तल लेंस, यह लेंस बीच में मोटा होता है। क्या होता है? बीच में मोटा तथा किनारों पे पतले होते हैं और प्रकाश के किरणों को क्या करते हैं? अभिसारित करते हैं, इसलिए इन्हें अभिसारी लेंस भी कहते हैं। तो आपको सिंपल सी बात, इसमें कुछ नहीं ज़्यादा समझना है, आपको बस सिर्फ एक चीज़ समझना है आपको कि उत्तल लेंस जो होता है वह बीच में मोटा होता है, बीच में आपका मोटा होता है, ठीक है, और किनारों पे क्या होता है? पतला होता है और प्रकाश की किरणों को अभिसारित करता है, इसलिए इन्हें अभिसारी लेंस भी कहते हैं, है ना। तो यानी उत्तल लेंस को जो है अभिसारी लेंस भी कहते हैं। इनका जो मेन प्रॉपर्टीज है, बीच में मोटा होता है और किनारों पे पतला होता है। यहाँ पे फिगर में आपको दिखाना चाहता हूँ कि फिगर हम आपको देख लीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पे फिगर में देखिए, फिगर में आपको साफ साफ दिख रहा होगा कि बीच में मोटा है, है ना, बीच में मोटा है, है ना, और क्या है हमारा किनारों पे क्या है? पतला है। देखिए किनारों पे क्या है? पतला है, किनारों पे पतला है, किनारों पे पतला है और यहाँ भी मोटा है, है ना। उत्तल लेंस जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। उत्तल लेंस जो होते हैं तो वो तीन प्रकार के होते हैं। पहला क्या होते हैं, उसको बोलते हैं उभयोत्तल लेंस। क्या बोलते हैं? उभयोत्तल लेंस। और दूसरा होता है समोत्तल लेंस। क्या होता है? समोत्तल, यानी कि समतल और उत्तल मिला हुआ। और लास्ट जो होता है आपका, ये होता है हमारा अवतलो उत्तल, है ना, अवतलो उत्तल लेंस। तो ये तीन लेंस हैं। आपको अगर पूछा जाएगा कि उत्तल लेंस कितने प्रकार के हैं तो आपको बताना है तीन प्रकार का। पहला जो होता है उभयोत्तल लेंस, दूसरा होता है समोत्तल लेंस और लास्ट में जो होता है तीसरा होता है वो होता है, इसको आप बोलते हैं अवतलो उत्तल लेंस, है ना। तो यहाँ पर तीन को हो चुके हैं और इसको समझिएगा कि क्या क्या होते हैं। पहला जो होता है उभयोत्तल लेंस, वो क्या होते हैं, वो उसमें दोनों धरातल जो होता है उत्तल होते हैं। दोनों धरातल यानी ये साइड और ये दोनों साइड क्या होते हैं, उत्तल होता है। और यहाँ पे समझिए दूसरा जो होता है ये वाला, इसका एक धरातल उत्तल होता है, एक धरातल उत्तल होता है और दूसरा होता है समतल। ये हमारा देखिए समतल है, सीधा लाइन में है, ये समतल में है ना, और ये उत्तल यानी कि ये उठा हुआ भाग है ना, उत्तल, ठीक है। और तीसरा जो है हमारा, इसको देखिएगा तो इसमें एक धरातल उत्तल होता है और दूसरा क्या होता है, अवतल होता है। ये देखिए हमारा इस साइड का जो है, ये साइड का है, इसको बोलते हैं उत्तल, ये उठा हुआ भाग है, ये धंसा हुआ भाग है, इसको बोलते हैं अवतल। क्या बोलते हैं, अवतल। बस यही प्रॉपर्टीज आपको समझना होगा, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि पहला जो होता है, है ना, ये इसका दोनों धरातल क्या होते हैं, उत्तल होता है, और दूसरा जो होता है उसका एक धरातल उत्तल और एक धरातल आपका उत्तल होता है और दूसरा क्या होता है, समतल होता है, ठीक है। और आपका तीसरा जो है अवतल और उत्तल, इसमें क्या होता है कि अवतल और उत्तल दोनों होता है। तो एक यहाँ पर इस लास्ट में इस साइड जो है आपका उत्तल है और ये, ये धंसा हुआ भाग क्या है, अवतल है। I hope आपको वीडियो समझ में आया होगा। वीडियो को ज़्यादातर समझने के लिए आप हमेशा इस ध्यान को इस वीडियो को देखें, है ना। और इसका जो मेन प्रॉपर्टीज है उसमें पूछा जाता है कि उत्तल लेंस में बीच में क्या होता है, मोटा होता है और किनारे पे पतला होता है। I hope आप वीडियो समझ में आया होगा। वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। धन्यवाद।